नमस्कार साथियों, Ashwani GS Classes में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, आज हम लोग एक बहुत ही महत्वपूर्ण मॉक टेस्ट को लेकर के आप लोगों के समक्ष हाजिर हुआ हूँ। साथियों, आज का जो मॉक टेस्ट है हिस्ट्री का, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन मैं इसमें शामिल किया हूँ जो आप लोगों के एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आइए हम सब कुछ क्वेश्चन को देखें, कौन-कौन से क्वेश्चन हैं जो आपके एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण हैं। साथियों, आप सब यहाँ पर देखेंगे कि वैसे क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्ज़ाम में कभी ना कभी क्वेश्चंस आए हुए हैं या क्वेश्चन आ सकते हैं। इन्हीं क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को ध्यान में रख करके देना है साथियों। तो बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन मैं लेकर के आया हूँ आप लोगों के लिए। तो साथियों देखिए, स्क्रीन पे पहला क्वेश्चन दिखाई पड़ रहा है कि पहला क्वेश्चन क्या कहता है। पहला क्वेश्चन कह रहा है साथियों कि जैन धर्म की, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है साथियों, ध्यान से देखेंगे आप सब लोग कि पहला क्वेश्चन क्या कहता है। पहला क्वेश्चन कह रहा है साथियों कि जैन धर्म की दूसरी सभा का आयोजन कहाँ हुआ था। जैन धर्म की दूसरी सभा का आयोजन कहाँ हुआ था साथियों, ये आपका पहला क्वेश्चन है। तो जैन धर्म की दूसरी सभा का आयोजन कहाँ हुआ था? चार ऑप्शन है आपके सामने, पटना, वल्लभी गुजरात, सी लुम्बिनी और डी राजगृह। ये चार ऑप्शन हैं, जल्दी से कमेंट करेंगे, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट करेंगे आप सब लोग। इसका आंसर क्या होगा? जैन धर्म की दूसरी सभा का आयोजन कहाँ हुआ था? A Patna, B Vallabhi Gujarat, C Lumbini और डी राजगृह। कमेंट करेंगे साथियों, आंसर क्या होगा कमेंट बॉक्स में। इसका आंसर हो जाएगा जैन धर्म की दूसरी सभा का आयोजन वल्लभी गुजरात में हुआ था साथियों। कहाँ पे हुआ था? वल्लभी गुजरात में हुआ था। आइए हम सब देखते हैं दूसरे क्वेश्चन के बारे में। दूसरा क्वेश्चन क्या कहता है साथियों, दूसरा क्वेश्चन भी बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। आइए देखिए हम लोग, इनमें से कौन बौद्ध धर्म के त्रिरत्न में शामिल नहीं है? इनमें से कौन बौद्ध धर्म के त्रिरत्न में शामिल नहीं है? ये आपका दूसरा प्रश्न है साथियों। इनमें से कौन बौद्ध धर्म के त्रिरत्न में शामिल नहीं है? ए बुद्ध, बी धम्म, सी संघ, डी सम्यक दर्शन। कौन शामिल नहीं है? जल्दी से कमेंट करेंगे। इनमें से कौन बौद्ध धर्म के त्रिरत्न में शामिल नहीं है? साथियों, यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है, तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि बौद्ध धर्म के त्रिरत्न कौन-कौन से हैं। तो क्वेश्चन यहाँ पर है नहीं करके पूछा गया है कि कौन नहीं है, इस बात को ध्यान देंगे ना, नहीं है पूछा है और पूछा गया त्रिरत्न की, इनमें से कौन बौद्ध धर्म के त्रिरत्न में शामिल नहीं है। तो इसका आंसर हो जाएगा साथियों, इसका आंसर हो जाएगा डी हो जाएगा, सम्यक दर्शन नहीं है शामिल बौद्ध धर्म के त्रिरत्न में, बौद्ध धर्म के त्रिरत्न में तीन हैं, बुद्ध, धम्म, संघ। ये तीनों सही है साथियों, ये तीनों सही है, ए, बी और सी तीनों सही है। डी इसका आंसर नहीं होगा क्योंकि डी गलत है साथियों। आइए हम सब बात करते हैं तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन क्या कहता है? तीसरा क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि इनमें से कौन जैन धर्म के त्रिरत्न में शामिल नहीं है। अब देखिए जैन धर्म के त्रिरत्न में शामिल नहीं है यह पूछा जा रहा है। तो पहले तो आपने बौद्ध धर्म के बारे में देखा, तो अब जैन धर्म के बारे में भी याद कर लें कि इनमें से कौन जैन धर्म के त्रिरत्न में शामिल नहीं है। नहीं है करके पूछा गया है, ध्यान देंगे। ए सम्यक ज्ञान, बी सम्यक दर्शन, सी सम्यक चरित्र, डी संघ। इनमें से कौन शामिल नहीं है जैन धर्म की त्रिरत्न में साथियों? जल्दी से कमेंट करेंगे आप सब लोग, इसका आंसर क्या होगा? तो जैन धर्म के त्रिरत्न में शामिल नहीं है तो इसका आंसर क्या होगा साथियों? इसका आंसर हो जाएगा डी, संघ शामिल नहीं है। जैन धर्म के त्रिरत्न में तीन हैं, सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन और सम्यक चरित्र हैं, है ना। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, मतलब संघ इसमें शामिल नहीं है जैन धर्म के त्रिरत्न में साथियों। आइए बात करते हैं चौथे प्रश्न की ओर। चौथा प्रश्न क्या कहता है साथियों? चौथा प्रश्न देखिए क्या कह रहा है, महावीर स्वामी किस कुल से संबंधित थे? महावीर स्वामी किस कुल से संबंधित थे, ये क्वेश्चन है आपका। तो ए कोई ए ऑप्शन है ज्ञात्रिक, बी शाक्य कुल से, सी ए और बी दोनों, और डी इनमें से कोई नहीं। महावीर स्वामी किस कुल से संबंधित थे, ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। महावीर स्वामी जैन धर्म के वास्तविक संस्थापक कहे जाते हैं, रियल फाउंडर कहे जाते हैं। जबकि संस्थापक पूछेगा तो आप ऋषभ देव को बताएंगे, लेकिन वास्तविक संस्थापक पूछेगा तो महावीर स्वामी को ही बताएंगे। तो क्वेश्चन यहाँ पर है कि महावीर स्वामी किस स्कूल से संबंधित थे, ये आपको आंसर देना है। तो महावीर स्वामी साथी जो थे वो किस स्कूल से संबंधित थे, जल्दी से कमेंट करेंगे आप, आप सब लोग। बहुत ही शानदार प्रश्न है, इसका आंसर हो जाएगा साथियों, इसका आंसर क्या होगा? महावीर स्वामी जो थे वे ज्ञात्रिक कुल से संबंधित साथियों, ए ऑप्शन हो जाएगा। महावीर स्वामी किस कुल से संबंधित थे? तो ज्ञात्रिक कुल से संबंधित थे महावीर स्वामी। आइए बात करते हैं साथियों पांचवें प्रश्न की ओर। पांचवां प्रश्न भी देखिए, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। पांचवां प्रश्न क्या कहता है, ध्यान से देखें। पांचवां प्रश्न कहता है साथियों, पांचवां प्रश्न कहता है हम लोगों का, देखें पांचवां प्रश्न क्या कहता है कि जैन धर्म के पंच महाव्रतों में कौन ब्रह्मचर्य शब्द को जोड़े थे? जैन धर्म के पंच महाव्रत हैं, पहले चार महाव्रत ही थे, अब पंच महाव्रत हैं। तो जैन धर्म के पंच महाव्रतों में कौन ब्रह्मचर्य शब्द को जोड़े थे? पांचवा जो है साथियों, पांचवा यहाँ पर कौन है? तो ब्रह्मचर्य है पांचवा। पांचवा कौन सा है? तो ब्रह्मचर्य पांचवा है साथियों। तो इस ब्रह्मचर्य शब्द को किसने जोड़ा था, यही क्वेश्चन पूछा गया है। ए ऑप्शन है महावीर स्वामी, बी है पार्श्वनाथ, सी है ऋषभदेव और डी है साथियों अरिष्टनेमी। ये चार ऑप्शन आपके सामने हैं, जल्दी से कमेंट कीजिएगा कि जैन धर्म के पंचमहाव्रतों में कौन ब्रह्मचर्य शब्द को जोड़े थे। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा साथियों, किसने जोड़ा था? तो ए ऑप्शन हो जाएगा साथियों आंसर सही, महावीर स्वामी ही ब्रह्मचर्य शब्द को जोड़े थे साथियों। आइए हम बात करते हैं साथियों अगला प्रश्न क्या कहता है। अगला प्रश्न है हम लोगों के समक्ष, देखिए कि छठा प्रश्न है कि जैन धर्म में उपवास द्वारा, जैन धर्म में उपवास द्वारा शरीर के त्याग करने को क्या कहा जाता था? जैन धर्म में उपवास द्वारा शरीर के त्याग करने को क्या कहा जाता था या वर्तमान में भी क्या कहा जाता है साथियों? ए कैवल्य, बी जीन, सी निर्ग्रंथ, डी संलेखना। डी संलेखना क्या कहा जाता है साथियों? चार ऑप्शन है आपके सामने, जल्दी से कमेंट करेंगे। बहुत ही शानदार प्रश्न है। तो जैन धर्म में उपवास द्वारा शरीर के त्याग करने को क्या कहा जाता था? तो जैन धर्म में उपवास द्वारा शरीर के त्याग करने को क्या कहा जाता था साथियों? तो संलेखना कहा जाता था। क्या कहते थे? संलेखना कहा कहते थे साथियों। डी हो जाएगा इसका आंसर, क्योंकि चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में आपको पता होगा कि श्रवण बेलगोला मैसूर में जाकर के उसने उपवास द्वारा ही शरीर का त्याग किया था, जिसे संलेखना कहा जाता है साथियों। क्या कहते हैं? संलेखना कहा जाता है। ये आप लोग याद कर लेंगे, जरूरी है। आंसर बहुत ही उम्दा है, कई बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए साथियों। आइए हम बात करते हैं सातवें प्रश्न की ओर साथियों। सातवां प्रश्न क्या कहता है कि बौद्ध धर्म में, बौद्ध धर्म में आर्य सत्यों की संख्या कितनी है? बौद्ध धर्म में साथियों आर्य सत्य हैं, कितने आर्य सत्य हैं आपको बताना है। ए है चार, बी है पाँच, सी है डी, सी है सिक्स और डी है साथियों सात। ए चार, बी पाँच, सी छः, डी सात। कितने आर्य सत्यों की संख्या है साथियों? कमेंट करेंगे जल्दी से। बौद्ध धर्म में आर्य सत्यों की संख्या कितनी है? तो बौद्ध धर्म में आर्य सत्यों की संख्या कितनी है साथियों? तो ए इसका आंसर हो जाएगा चार हैं। बौद्ध धर्म में चार आर्य सत्य हैं साथियों। कितने हैं? चार आर्य सत्य हैं साथियों बौद्ध धर्म में। समझ गए? आइए हम बात करते हैं साथियों अगला प्रश्न क्या कहता है। अगला प्रश्न है साथियों, महावीर स्वामी का प्रतीक चिन्ह था। महावीर स्वामी का प्रतीक चिन्ह था साथियों, क्या था?
ए सांड, बी सिंह, सी घोड़ा, डी हाथी। ये भी क्वेश्चन पूछा गया है। महावीर स्वामी का प्रतीक चिन्ह था। क्या प्रतीक चिन्ह था महावीर स्वामी का? तो महावीर स्वामी का प्रतीक चिन्ह क्या था? चार ऑप्शन दिया गया है, ए सांड, बी सिंह, सी घोड़ा, डी हाथी। क्या था साथियों? जल्दी से कमेंट करेंगे आप सब लोग। इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा साथियों बी हो जाएगा सिंह। क्या हो जाएगा? बी इसका आंसर हो जाएगा साथियों सिंह। महावीर स्वामी का प्रतीक चिन्ह सिंह था। आइए बात करते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। आठवां प्रश्न क्या कहता है साथियों? बहुत ही महत्वपूर्ण है। आठवां प्रश्न को देखें कि विनय पिटक में किसका वर्णन है? बौद्ध धर्म में त्रिपिटक की त्रिपिटक है साथियों। बौद्ध धर्म में त्रिपिटकों की संख्या तीन है, है ना? सुत्त पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक। कितने हैं? सुत्त पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक। ये तीन पिटक हैं। तो विनय पिटक में किसका वर्णन है यह पूछा गया है साथियों। ये कहता है कि भिक्षु और भिक्षुणियों के आचरण संबंधी नियमों का वर्णन है। बी कहता है कि बौद्ध मत की दार्शनिक एवं आध्यात्मिक व्याख्या का वर्णन है। सी कहता है बुद्ध के धार्मिक विचारों एवं उपदेशों का संकलन है। डी कहता है इनमें से कोई नहीं। जल्दी से कमेंट करेंगे, बहुत शानदार प्रश्न है साथियों कि इसका आंसर क्या होगा। विनय पिटक में किसका वर्णन है? तो विनय पिटक में किसका वर्णन है? कमेंट जल्द से जल्द करेंगे आप सब लोग। एक बार क्वेश्चन को ध्यान से देख लें कि क्वेश्चन क्या कह रहा है। विनय पिटक में किसका वर्णन है? इसका आंसर है साथियों, इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा साथियों ए, इसका आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा? ए इसका आंसर हो जाएगा साथियों कि विनय पिटक में भिक्षु एवं भिक्षुणियों के आचरण संबंधी नियमों का वर्णन है साथियों। क्या है? आचरण संबंधी नियमों का वर्णन मिलता है। आइए बात करते हैं दसवें प्रश्न की ओर साथियों। दसवां प्रश्न क्या कहता है? दसवां प्रश्न को देखेंगे कि तृतीय बौद्ध संगति का आयोजन किसकी अध्यक्षता में हुआ था? तृतीय बौद्ध संगति पूछा जा रहा है। तृतीय बौद्ध संगति का आयोजन किसकी अध्यक्षता में हुआ था? किसकी अध्यक्षता में हुआ था साथियों? तो ऑप्शन दिया गया है यहाँ पर आप देख रहे हैं, ए महाकश्यप, बी सबाकामी, सी मोगलीपुत्त तिस्क और डी है साथियों वसुमित्र। क्या आंसर होगा? जल्दी से कमेंट करेंगे। बौद्ध धर्म के तृतीय संगति का, तृतीय बौद्ध संगति का आयोजन किसके, किसकी अध्यक्षता में हुआ था? जल्दी से कमेंट करेंगे किसकी अध्यक्षता में हुआ था साथियों। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? कमेंट करेंगे जल्दी से आप लोग। इसका आंसर हो जाएगा साथियों सी हो जाएगा इसका आंसर। मोगलीपुत्र तिस्स के शासनकाल में हुआ था। किसके शासनकाल में? मोगलीपुत्र तिस्स के शासनकाल में हुआ था साथियों। ए इसका आंसर हो जाएगा।
है ना? सी इसका आंसर हो जाएगा साथियों। तृतीय बौद्ध संगति का आयोजन किसकी अध्यक्षता में हुआ था? तो मोगली पुत्र तिस्स की अध्यक्षता में हुआ था साथियों। आइए हम बात करते हैं अगले प्रश्न की और अगला प्रश्न भी देखिए बहुत ही शानदार है। हर्षवर्धन को पराजित किसने किया था? हर्षवर्धन को पराजित किसने किया था? ए पुलकेशिन द्वितीय, बी जयसिंह, सी नरसिंह वर्मन द्वितीय, डी कीर्तिवर्मन द्वितीय। हर्षवर्धन को पराजित किसने किया था साथियों? पुलकेशिन द्वितीय, बी जयसिंह, सी नरसिंह वर्मन द्वितीय, डी कीर्तिवर्मन द्वितीय। कौन पराजित किया था हर्षवर्धन को? हर्षवर्धन थानेश्वर वंश का था, है ना, वर्धन साम्राज्य का था। हर्षवर्धन 16 वर्ष की अवस्था में राजगद्दी पर बैठा था। नागानंद रत्नावली और प्रियदर्शिका नामक तीन पुस्तकों की रचना किया था इसने। तो हर्षवर्धन को पराजित किसने किया था साथियों? हर्षवर्धन के ही शासनकाल में ह्वेन सांग भी भारत आया था। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पॉइंट नोट कर लीजिएगा। तो हर्षवर्धन को पराजित किसने किया था साथियों? तो चालुक्य, वातापी का चालुक्य शासक था पुलकेशिन द्वितीय था साथियों। ए आंसर हो जाएगा पुलकेशिन द्वितीय जो था वातापी के चालुक्य वंश का शासक था, इसी ने हर्षवर्धन को पराजित किया था नर्मदा नदी के किनारे साथियों साउथ में। अगला क्वेश्चन देखिए साथियों क्या कहता है, बारहवां क्वेश्चन क्या कहता है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि मत्त विलास प्रहसन, मत्त विलास प्रहसन नामक हास्य नाटक की रचना किसने किया था? हास्य ग्रंथ की रचना किसने किया था साथियों? एक क्वेश्चन है कि मत्त विलास प्रहसन नामक हास्य ग्रंथ की रचना किसने किया था? ए नरसिंह वर्मन प्रथम, बी सिंह विष्णु, सी महेंद्र वर्मन प्रथम, डी परमेश्वर वर्मन प्रथम। ये चार ऑप्शन है आपके सामने, जल्दी से कमेंट करेंगे आप सब लोग, क्या आंसर होगा इसका? मत्त विलास प्रहसन नामक हास्य ग्रंथ की रचना किसने किया था? ए नरसिंह वर्मन प्रथम, बी सिंह विष्णु, सी महेंद्र वर्मन प्रथम और डी हो जाएगा परमेश्वर वर्मन प्रथम। क्या आंसर होगा साथियों? जल्दी से कमेंट करेंगे आप सब लोग। चार ऑप्शन है आपके सामने दिया गया है, ए जल्दी से ऑप्शन करेंगे साथियों। ये मत विलास प्रहसन नामक हास्य ग्रंथ की रचना किसने किया था? तो ये मैं आपको बता दूं कि ये जो शासक था यह शासक पल्लव वंश का ही था साथियों। किस वंश का था? पल्लव वंश का शासक था साथियों। जल्दी से कमेंट करेंगे आप सब लोग। पल्लव वंश का था, लेकिन कौन था? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा साथियों? इसका आंसर हो जाएगा महेंद्र वर्मन प्रथम। महेंद्र वर्मन प्रथम जो था साथियों, इसी ने मत विलास प्रहसन नामक हास्य ग्रंथ की रचना किया था साथियों। ये आपके आज के बारह प्रश्न थे जो बहुत ही महत्वपूर्ण थे, शानदार प्रश्न थे। आप इसे जरूर याद कर लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा, आपके एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं साथियों। तो आपको यह सेशन कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिएगा साथियों। इसी तरह से आज के सेशन को मैं समाप्त करता हूं। आज के लिए साथियों नमस्कार, जय हिंद।